पॉप्यों, और अमेरिका पर भी नरेंद्र मोदी का सरसाफ साफ देख रहा है अमेरिका कि विदेश मंत्री माईक पॉम्पियों ने कहा है कि भारत और अमेरिका की बीच रिश्टे और मस्बूत हो intent इसी महिन आपन भारत दौर पर भी आने वाले हैं यह हैं अमेरिका के विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो जो इसी महीने भारत यात्रा पर आने वाले हैं तेजी से बदलती दुनिया में अब अमेरिका को लग रहा है कि मोधी हैं तो मुमकिन है इसलिए वशिंग्टन डी सी की सोच पॉंपियों के जुबान पर आगए एक बार फिर सुनिये आखर पाई कॉंपियों ने क्या का दरसल पीए मोदी ने जिस तरह से आतंकवाद के खिलाफ जंग छेड रखी है वैसे में अमेरिका को अब लगने लगा है कि भारत की दमदार भूमिका से आतंक का सर्वनाश हो सकता है आतंकियों को पालने पोसने वाले पाकिस्तान जसे देशों का इलाज किया जा सकता है उन छोटे छोटे देशों की समप्रभुता और सम्मान की रक्षा की जा सकती है जो दक्षण एशिया में चीन जैसी शक्तियों के प्रभाव में आ चुके हैं अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉंपियो 24 जून को भारत आ रहे हैं प्रधान मंत्री मोदी आज शंगाई सहयोग संगठन यानि SEO सब्मिट में शामिल होने के लिए करगिस्तान के विश्वेक पहुँच रहे हैं इसमें रूप्स, चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उस्बेकिस्तान, भारत और पाकिस्तान शामिल हैं मतलब विश्वेक की हर हल्चन और केमिस्ट्री पर अमेरिका की पैनी नज़र रहेगी इस संगठन का मकसद सरस्त देशों के बीच सुरक्षा सहयोग बढ़ाना, आतंकवाद से निपटने में मदद करना और शेतर में आर्थिक सहयोग बढ़ाना है शंगाई सहयोग संगठन का मकसद आतंकवाद का खात्मा भी है, जिसके खिलाफ अमेरिका लंबी लड़ाई लड़ रहा है लेकिन उसके तोर तरीकों की बज़ा से आतंकवाद का खात्मा आज तक नहीं हुआ ऐसे में अमेरिका के लिए जो अब तक नामुम्किन जैसा रहा है, उसे अब नरेंदर मोदी मुम्किन बनाने के लिए कोशिश कर रहे है आतंकवाद को बालने बोसने वाले पाकिस्तान को बिलकुल अलग खलग कर दिया है शायद इसलिए माइक पॉंपियों को कहना पड़ रहा है, मोदी है तो मुम्किन है आज तक गरूँ झाल